तो समाने ज्यान के प्रेकटिय सएट कई तो चलुँ फ्रेंड इस gitu को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीस में चैनल को सब्सक्राब कर लेजिए और आपने चैनल को सब्सक्राब कर लेजिए तो इस वीडियो को लाइक किजिए अपने फ्रेंड के शेर किजिए चल चलिए फ्रेंड इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स कोशन है हमारा सारनात का लॉइन कापिटल किस आशक से संबंदेत है कनिशक अशोक बिम्बिसार या फिर शिशुनाक तो फ्रेंड्स अगर हम इसकी बात करें तो इसका जो राइट आउंसर है वह ऑप्शन B अशोक से संबंदेत है हमारा लॉइन कापिटल नेक्स्ट है कलिंग प्रदेश के महान शाषक कौन हुए यह आपको पता होगा कलिंग देश के शाषक जो थे वो कौन थे अशोग खारवेल अजाच्छतु और चंद्र गुप्त तो वो थे खारवेल ऑप्शन बी राइट आंसर है फ्रेंड्स उट्स टाइम पे हातिगुफा अविलेक से कलिंग प्रदेश जो था उसके शाषक के रूप में खारवेल का उलेक मिलता है खारवेल चेदी वन्ष्ट का था खारवेल को महराज महामेदवाहन और कलिंगा दिपाती भी कहा गया है ठीक है तो इस नाम से भी गिव यहाँ पर अगर हम देखें तो option A right answer है ग्यान प्राप्ति नेक्स्ट है योग दर्शन किसे संबंदित है गौत्मी पार्णी पतंजली या जैमनी तो फ्रेंट्स अगें 20 डे सीरीज में यह हमने सारे डिसकस किये हुआ है कि यह किन-किन से संबंदित है ठीक है तो आप वह और कौन से दर्शन की बात की है नेक्स्ट आते हैं सिंदू सब्विता का ग्यान हमें कहां से मिलता है ताम पत्रों से अभी लेखों से पुरा तत्विक उत्खनन से या फिस साहित्ते से तो फ्रेंट्स का right answer है C यह हमें मिलता है पुरा तत्विक उत्खनन से ठीक है तो कि सिंदू सब्विता का जो ग्यान था वो हमें पुरा तत्विक उत्खनन से मिला था क्योंकि वहां पर कोई साहित्त तता ताम मृत पाई नहीं गयते जो मृत कंभांडों पर कुछ ऐसे लेख पाई गयते परन्तु अभी तक उन्हें पढ़ा नहीं जा सका है इसलिए यह का दसमलब प्रणाली सब्थम किसने चलाई थी आरेभट, न्यूटन, गैलिलियो या फिर नागाड जुन्ने तो फ्रेंड्स अगर हम इसकी बात करें तो आरेभट गुप्त काल का गड़तिग्य कहा जाता है और इन्होंने ही दसमलब प्रणाली को सब्थम बताया था सूर्य सिद्धान्थ आरेभट की प्रथे पुस्तक का नाम है तो आप वो भी नोट कर लीजिए कौन सा? सूर्य सिद्धान्थ ठीक है? सूर्य सिद्धान्थ इनके पुस्तक का नाम है ठीक है? नेक्स्ट है दिल्ली सल्तनत की प्रथम तथा अंतिम महिला शाशक कौन थी? यह भी मैं आपको डिसकस कर चुकी हूँ प्रथम और अंतिम महिला शाशक थी रजिया सुल्तान option a right answer है और friends इनका जो यह किसकी पुत्री थी यह पुत्री थी यह इनका time period था जिनों में इनों ने शाशन किया था दल्ली के ऊपर ठीक है तो बुत्री यह option रजिया सुल्तान next आते है friends किस सूफी संत की दरगा अजमिर में है क्या सुद्दीन बावाफरीद ख्वाजा मुईनुद्दीन चिष्टी या फिर निजामुद्दीन ओलिया रेशम उत्पादन की दरस्टी से अच्छा माने वाला शहर कौन सा है लखनाव वाराणसी स्रिंग्रंग पटनम या दर्भंगा तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें रेशम की तो रेशम का जो उत्पादन होता है सबसे ज़्यादा वो करनाटक राज्जे प्रथम स्थान पर है लेकिन यहाँ पर हमारे option में given नहीं है तो इस हिसाब से हम बोल सकते हैं कि वाराणसी सही उत्तर होगा क्योंकि करनाटक के वाराणसी आता है ठीक है तो यहाँ पर वैसे तो करनाटक है लेकिन option के according हम वाराणसी पर जाएंगे ठीक है और अगर हो सकता है आपक कि कौन से साशक ने ग्रांट अक रोड बनवाई थी बहुत ही सिंपल है सेडशा, अकुवर, शिवाजी औरंग जेट, आप्शन एराइट आंसर है ये बनवाई थी शेडशा, सूरी ने, ठीक है, नेक्स्ट आते हैं अब इसमें फ्रेंड सिवाली के बाले काल पर किसका अधिप प्रवापड़ा ये में बताना है, शाहाजी भोसले, माता जीजावाई, गुरू, कॉंडदेव, या फितुकावाई, मोहिते, तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो शिवाजी के बाले काल पर माता जी तो उन सब का नाम मात्र का पढ़ाता है, तो सेकेंड और ठर्ड जो है, वो हमारा राइट आंसर होगा, तो इस अकॉर्ड हमारा ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर है, ठीक है, नेक्स्ट हाते हैं, इंकलाब जिन्दावाद का नारा किस ने दिया था, श्वास्चन बो बॉलिविया पठार या पि मैसेटा का पठार, तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है, भी पामेर का पठार सबसे उचा पठार है, नेक्स्ट आते हैं, बहुती सिंपल कोशन है, फ्रेंड्स अगें यह भी बहुत पूछा जाता है, एक्जाम में, मैदान के पेच्छा, रेग जो वालू होती है, भर जल्दी गरम भी हो जाती है, भर जल्दी ठंडी भी हो जाती है, इसलिए रेगिस्तान की रात अधिक ठंडी होती है, और दिन अधिक गरम होती है, इसलिए उप्शन भी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, बायू मंडल की जो उजन परते हैं वो हल्टा वाइलेट के रुनाओं से हमें सुरक्षा प्रदान करती है नेक्स्ट है विश्व की सबसे लंबी नदी नील अमेजवन गंगा या फिर मिसिस्पी मिसौरी तो फ्रेंड्स अगर हम यहां पर बात करें तो यहां पर जो इसका राइट आंसर ह वह है उप्षन नमर ए जो की है नेक्स्ट है भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी भ्रहंपुत्र गंगा या फिर काबेरी तो सबसे लंबी नदी है यहां पर फ्रेंड्स गंगा ठीक है नेक्स्ट है निमन मैंसे कौन सी रेखा भारत से ओकर गुजरती अमकर करकरेखा विश्वत रेखा करकरेखा तो फ्रेंड्स यहां पर अगर हम बात करें तो यह करकरेखा गुजरती है फ्रेंड्स अगें 20 डे सीरीस की जो वीडियो है उसमें हमने यह सारी चीज़े आपको डिसकस की हुई है ठीक है तो आप जरूर देख लिजेगा वहां पर मैंने वताय हुआ है यह सारी चीज़े किस किस तरह से की जाती है ठीक है इनके बारे में और भी कोशन से जो की पूछे जाते हैं तो सब कुछ हमने वहां पर अच्छे से डिसकस किया हुआ है नेक्स आते हैं भारत में हिमाले की सबसे उची चोटी कौन सी है कारा कोरम केटू कंचन तो फ्रेंड राजेचवा के जो चुनाव होते हैं वो प्रते एक दो वर्ष में होते हैं ठीक है क्योंकि वहां पर दो दो वर्षवाद वो क्योंकि यह स्थाई सदन है ठीक है तो दो दो वर्षवाद वो रिटायर होते रहते हैं लोग इसलिए यहां पर ऑप्शन तू जो रास्टपती को सपत ग्रण कराता है भारत का मुख्य देयाईदीश, भारत को प्रास्टपती, भारत को लोकसवध्यक्ष या फिर भारत का रक्षा मंत्री तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर आएं तो option A यहाँ पर हमारा right answer है भारत का मुख्य नियाईदीश नेक्स्ट है उच्छ नियाले में नियादीशो की नुक्ती कौन करता है राज्यपाल, रास्टपती, मुख्य मंत्री या फिर प्रधान मंत्री तो फ्रेंड्स का right answer है हमारा option number B जो की है रास्टपती, रास्टपती उच्छ नियाले में नियादीशो की नुक्ती करता है ठीक है अगेन इसके regarding और भी information है वो हमने अपने उन series में वहाँ पर discuss की हुई है तो आप जाके उनको जरूर देख लीजिए अगर आपको detail में और भी information चाहिए next है गुबारे में कौन सी gas भरी जाती है hydrogen, organ gas, helium या फिर oxygen तो फ्रेंट्स जो गुबारे में oxygen भरी जाती है वो भरी जाती है helium gas तो option c यहाँ पर हमारा right answer है next है गोवर गैस का मुख्य घटक कौन सा है methane, ethane, propane या फिर ammonia तो फ्रेंट्स गोवर गैस की बात करें तो इसका मुख्य घटक यहाँ पर आता है जो की है हमारा methane तो option a यहाँ पर हमारा right answer है next है laughing gas किसे कहाँ चाता है ammonia, nitrous oxide, carbon dioxide या फिर acetylene तो फ्रेंट्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसका जो right answer होगा 25 का वह हमारा option number b जो की हमारा nitrous oxide तो friends I hope आपको यहाँ पर हमारा practice ad पसंद आया होगा practice ad पसंद आया तो please इस वीडियो के लाइक कीजिए अपनी friends के शेयर कीजिए किसी भी तरह की कोई वी query हो तो ज़रूर बताएगा और friends और इस चैनल को subscribe करना मत भूलेगा वेल आइकन पर click कीजिएगा जिससे की new video को notification आप तक मिल जाए तो next video में हम आप से फिर मिलते हैं और वेच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye